जय हिंद दोस्तों, आप सभी का Gaotak Rojgarstudy पर बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख पा रहे होंगे, इसरो की तरफ से URSC का जो फुल नोटिफिकेशन है वो जारी हो चुका है। यहाँ पर आप सभी के लिए बहुत अच्छी खुशखबरी है, क्योंकि यहाँ पर टेंथ पास, आईटीआई पास और डिप्लोमा वाले छात्रों के लिए बहुत अच्छा मौका है। फॉर्म कब से भरे जाने हैं, संपूर्ण जानकारी, कौन-कौन भर सकते हैं, किस किस पोस्ट के लिए यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है, सारी डिटेल इस वीडियो में आप सभी को मिलने वाली है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आप सभी को उस नोटिफिकेशन की तरफ लेकर के चलता हूँ। तो फ्रेंड्स, आप सभी यहाँ पर देख पा रहे होंगे ये ऑफिशियल नोटिस आपका जारी हो चुका है। अब यहाँ पर बात करने वाले हैं, जैसा कि आप सभी को मैंने पिछले वीडियो में बताया था, तो यहाँ पर किन किन पोस्ट के लिए यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है, देखिए सारी डिटेल यहाँ पर दी गई है। और आप सभी ने पहले ही यहाँ पर मैं आप सभी को अवगत कराना चाहूँगा, इसरो की कोई भी वैकेंसी आपकी आती है तो स्टार्टिंग में उन यहाँ पर आपको जो पोस्ट लिखी जाती है वो टेम्परेरी ही लिखी जाती हैं, बाद में इनको क्या है स्थायी कर दिया जाता है। तो ये आपको ध्यान रखना है, ये हर पोस्ट में इसरो की तरफ से निकाला जाता है। और U R R A satellite जो सेंटर है URSC, उसके लिए भी यहाँ पर जो है वैकेंसी निकाली गई है। अब सबसे पहले यहाँ पर जो है आप सभी यहाँ पर देख पा रहे होंगे, पहले बात करेंगे आईटीआई के छात्र छात्राओं के लिए कि यहाँ पर जो है पोस्ट जो है, जो आप सभी यहाँ पर देख पा रहे होंगे, देखिए यहाँ पर जो है सबसे पहले मैं आपको अवगत कराना चाहूँगा, यहाँ पर एम टेक वाले कैंडिडेट के लिए दो पोस्ट निकाली गई हैं, आप सभी यहाँ पर देख पा रहे होंगे। बाकी आप सब यहाँ पर देख लीजिएगा, बात करेंगे यहाँ पर जो है एम टेक वालों के लिए भी यहाँ पर नंबर एक पोस्ट निकाली है, नंबर दो पोस्ट निकाली गई है, उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नंबर तीन पोस्ट निकाली गई है। तो ये आप सभी को चेक कर लेना है। फिजिक्स के लिए एमएससी आपके पास है तो यहाँ पर एक पोस्ट निकाली गई है जनरल कैटेगरी के लिए। उसके बाद फ्रेंड्स अब बात आते हैं टेक्नीशियन बी पोस्ट की, जो कि आईटीआई के कैंडिडेट को इंतजार था कि सर यहाँ पर जो है पोस्ट जो है कितनी निकाली जाएंगी। तो टेक्नीशियन बी के लिए यहाँ पर इसरो की तरफ से बहुत अच्छी खुशखबरी है। जैसा कि आप सभी देख पा रहे होंगे, इलेक्ट्रॉनिक्स जो डिपार्टमेंट है उसमें वैकेंसी जो है बहुत ही कम आती है, लेकिन इस बार इसरो की तरफ से यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स जो डिपार्टमेंट है उसमें बहुत ज़्यादा वैकेंसी निकाली जा रही है। आप सब यहाँ पर क्लियरली देख पा रहे होंगे, इसरो की तरफ से मैक्सिमम वैकेंसी जितनी निकाली जा सकती है उतनी वैकेंसी यहाँ पर बहुत अच्छा है। इससे पहले जो है आप सभी नोटिफिकेशन उठा करके देख सकते हैं कि बहुत कम वैकेंसी इसरो की तरफ से जो है टेक्नीशियन बी की इलेक्ट्रॉनिक्स की निकाली जाती थी। लेकिन यहाँ पर आप सभी देख पा रहे होंगे इस बार जो है इलेक्ट्रॉनिक्स की टोटल पोस्ट की बात करें तो तिरसठ पोस्ट यहाँ पर निकाली गई हैं। अभी अभी पीछे आप सभी ने देखा था कि आपको एनआरएससी में जो है आपकी वैकेंसी निकाली गई थी। इसी प्रकार यहाँ पर जो है टेक्नीशियन बी की जो है इलेक्ट्रॉनिक्स का कौन कौन सी ट्रेड इसमें मान्य है, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक, टेक्नीशियन पावर है और electronics system mechanic, consumer electronics appliance और मैकेनिक इंडस्ट्री इलेक्ट्रॉनिक्स। तो ये सभी पोस्ट वाले यहाँ पर जो है इस फॉर्म को जो है अप्लाई कर सकते हैं। नंबर ऑफ टोटल पोस्ट की बात करें तो जनरल में 28 पोस्ट हैं, ओबीसी में 16 पोस्ट निकाली गई हैं, एससी की 9 पोस्ट निकाली गई हैं, एसटी की 5 पोस्ट निकाली गई हैं और ईडब्ल्यूएस की 5 पोस्ट यहाँ पर निकाली गई हैं। ध्यान रखना टोटल वैकेंसी तिरसठ है। अब यहाँ पर क्वालिफिकेशन क्या रखी गई है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर सबसे पहले आप सभी देख पा रहे होंगे टेंथ पास जिनके पास है, टेंथ के बाद आपका या तो आपके पास आईटीआई हो या फिर आपका नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट हो या नेशनल अप्रेंटिस आपने यहाँ पर किया हो, नेशनल अप्रेंटिस सर्टिफिकेट आपके पास इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक या जो भी आपकी ट्रेड दी गई है उनमें आपका होना जरूरी है। और एक चीज़ नोटिस करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पर एनसीवीटी से यदि आपने आईटीआई किया है तो वही छात्र यहाँ पर इस फॉर्म को डालें। यदि आपने आईटीआई एससीवीटी से किया है और अप्रेंटिस भी किया है तब आप इसका फॉर्म डाल सकते हैं अप्रेंटिस के थ्रू। तो इस चीज़ को यहाँ पर ध्यान रखना है। तो यह यहाँ पर जो है इन्होंने क्लियरली मेंशन कर दिया है, आप सभी यहाँ पर ध्यान रखें। ये क्वालिफिकेशन आपके पास है तो इसको भरेंगे। इलेक्ट्रिकल की बात करेंगे, इलेक्ट्रीशियन जो का इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रीशियन वाले जो आईटीआई के कैंडिडेट हैं उनके लिए यहाँ पर टोटल तेरह पोस्ट निकाली गई हैं। जनरल की पांच पोस्ट है, ओबीसी की तीन पोस्ट है, एससी की तीन पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस की दो पोस्ट है। तो ये आप सभी को ध्यान रखना है फ्रेंड्स। यहाँ पर आप सभी क्लियरली देख पा रहे होंगे क्वालिफिकेशन आपका वही निकाली गई है कि इलेक्ट्रीशियन या इलेक्ट्रिकल आपके पास जो है होना चाहिए टेंथ के बाद एनसीवीटी से, आ, या फिर आपके पास अप्रेंटिस सर्टिफिकेट होना चाहिए टेंथ के बाद। क्लियर है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नंबर जो है पोस्ट सात यहाँ पर बात करेंगे। फोटोग्राफी के लिए यहाँ पर पांच पोस्ट निकाली गई हैं, जिनमें आपका जनरल की एक है, ओबीसी की एक है, एससी की एक है, एसटी की एक है। उसके बाद यहाँ पर क्वालिफिकेशन भी सेम रखी गई है, आप सब यहाँ पर देख लेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर फिटर की बात करेंगे, फिटर में भी बहुत अच्छी वैकेंसी यहाँ पर सत्रह निकाली गई है, आप सभी देख पा रहे होंगे। जनरल की सात वैकेंसी है, ओबीसी की सात वैकेंसी है, एससी की दो वैकेंसी है, एसटी की एक वैकेंसी है और ईडब्ल्यूएस की एक वैकेंसी है। क्वालिफिकेशन क्या रखी गई है, वही आपका क्वालिफिकेशन रखी गई है, टेंथ पास या तो आपका आईटीआई सर्टिफिकेट होना चाहिए, सबकी सेम क्वालिफिकेशन है। और यहाँ पर आपको ये भी अवगत कराना चाहूँगा कि आपका रिटन टेस्ट होगा और क्वालिफाई जो स्किल टेस्ट है वो आपका यहाँ पर लिया जाएगा इसरो की तरफ से। तो यहाँ पर जो है बहुत अच्छा मौका है इस बार आपसे भी देख पा रहे होंगे। प्लम्बर की तीन पोस्ट निकाली गई है, प्लम्बर वाले कैंडिडेट भी देख लेंगे अपना। और यहाँ पर जो है आरएसी के भी यहाँ पर ग्यारह पोस्ट, बहुत अच्छी वैकेंसी यहाँ पर आरएसी की निकाली गई है, क्योंकि बहुत सारे डिपार्टमेंट में क्या है आरएसी की वैकेंसी नहीं निकलती है। तो इसमें जो है जनरल की पांच वैकेंसी है, ओबीसी की चार वैकेंसी है, एससी की एक वैकेंसी, ईडब्ल्यूएस की एक। उनके लिए भी वही क्वालिफिकेशन रखी गई है, आप अपने ट्रेड के अकॉर्डिंग यहाँ पर ध्यान रखेंगे। टर्नर की दो पोस्ट निकाली गई है, वो आप सभी को यहाँ पर ध्यान देना है फ्रेंड्स। टर्नर की जो कि जनरल कैटेगरी और एससी कैटेगरी की एक एक पोस्ट है। कारपेंटर की तीन पोस्ट निकाली गई हैं। उसके बाद मोटर व्हीकल की दो पोस्ट निकाली गई हैं और मशीनिस्ट की भी यहाँ पर पांच पोस्ट यहाँ पर निकाली गई हैं। इस तरीके से आप जो है वेल्डर की दो पोस्ट निकाली गई हैं। तो इस तरीके से आप जो है सभी यहाँ पर देख लेंगे। ड्राफ्टमैन की बात करें तो यहाँ पर ग्यारह पोस्ट निकाली गई हैं, जो कि आप सभी को देख पा रहे होंगे। क्वालिफिकेशन वही रखी गई है, आपका जो है रिटन टेस्ट होगा, स्किल टेस्ट होगा। बाकी हो गया ड्राफ्टमैन सिविल की भी यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे पांच पोस्ट निकाली गई हैं। तो ये आपका जो है फुल नोटिफिकेशन है। इस तरीके से को आप जो है हर डिपार्टमेंट के लिए यहाँ पर पोस्ट निकाली गई है। अब देखिए नंबर ऑफ डिप्लोमा की बात करेंगे फ्रेंड्स। डिप्लोमा वाले छात्र भी यहाँ पर जो है परेशान थे कि सर वैकेंसी नहीं आ रही है, तो 28 वैकेंसी यहाँ पर इसरो की तरफ से निकाली गई हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स, ओनली फॉर इलेक्ट्रॉनिक्स यहाँ पर ध्यान रखना है फ्रेंड्स, केवल और केवल इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग आपके पास डिप्लोमा है, फर्स्ट क्लास डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए। और यहाँ पर 11 पोस्ट जनरल की निकाली गई है और ओबीसी की 9 पोस्ट निकाली गई है, एससी की 5 पोस्ट निकाली गई है और एसटी की 2 पोस्ट यहाँ पर निकाली गई है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, इस फॉर्म को आप बिल्कुल भी मिस नहीं करना है, अच्छे से प्रिपरेशन पे लग जाइए। टेक्निकल असिस्टेंट के तौर पे यहाँ पर इसरो के डिपार्टमेंट में जो है डिप्लोमा वाले कैंडिडेट यहाँ पर जो है इस फॉर्म को भर सकते हैं। आईटीआई का बता चुका हूँ, डिप्लोमा वाले छात्रों का बता रहा हूँ, ये आपसे भी यहाँ पर देख पा रहे होंगे। इलेक्ट यहाँ पर जो है कंप्यूटर साइंस से छः पोस्ट निकाली गई हैं, इस चीज़ को ध्यान रखेंगे।
जनरल की चार है, एससी की एक है, एसटी की वन है। फर्स्ट क्लास डिप्लोमा होना चाहिए आपका, जैसा कि पॉलिटेक्निक आप सभी को ध्यान रखना है, ये आप सभी को यहाँ पर ध्यान रखना है। क्या होगा, इनका भी रिटन टेस्ट होगा, स्किल टेस्ट होगा, उसी बेस पे यहाँ पर इनका भी सिलेक्शन होने वाला है। इलेक्ट्रिकल में क्या है, इलेक्ट्रिकल का डिप्लोमा आपके पास है तो यहाँ पर यहाँ पर फर्स्ट क्लास डिप्लोमा होना चाहिए, उसमें भी आपकी एक वैकेंसी, तीन ओबीसी की और ईडब्ल्यूएस की एक वैकेंसी यहाँ पर निकाली गई है। सिविल वालों के लिए चार वैकेंसी यहाँ पर निकाली गई है, आपका सिविल से डिप्लोमा है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। मैकेनिकल में बारह पोस्ट निकाली गई हैं, जनरल की पाँच है, ओबीसी की तीन है, एससी की दो है, ईडब्ल्यूएस की दो है, तो फर्स्ट क्लास डिप्लोमा यहाँ पर आपके पास होना चाहिए। ये क्लियर है आप सभी का, ये आप सभी यहाँ पर अच्छे से देख लेंगे फ्रेंड्स। उसके बाद यहाँ पर आप बात कर लेते हैं फ्रेंड्स की यहाँ पर जो है बीएससी वाले कैंडिडेट के लिए भी बहुत अच्छा मौका है। बीएससी वालों के लिए दो दो पोस्ट केमिस्ट्री, फिजिक्स और आपका एनिमेशन जो है मल्टीमीडिया एक पोस्ट निकाली गई है, मैथमेटिक्स में भी एक पोस्ट निकाली गई है और लाइब्रेरी असिस्टेंट में यहाँ पर आपका ग्रेजुएशन मास्टर डिग्री है तो उसके लिए भी एक पोस्ट अलग से यहाँ पर निकाली गई है। उनका भी रिटन टेस्ट होगा, स्किल टेस्ट होगा, तो ये आप सभी अपने योग्यता के अकॉर्डिंग जो है देख लेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो अब आता है कि टेंथ पास क्या कैंडिडेट के लिए भी यहाँ पर कुक के लिए, देखिए कुक के लिए यहाँ पर चार वैकेंसी निकाली गई हैं, जिसमें आपका पाँच साल का एक्सपीरियंस यहाँ पर जो है आपका होना चाहिए कुक से रिलेटेड, ये आप सभी को ध्यान रखना है टेंथ पास के बाद। क्लियर है, ये आप सभी को यहाँ पर ध्यान रखना है। एक्सपीरियंस का जो सर्टिफिकेट है यहाँ पर इंडिविजुअल जो है वो नॉट एक्सेप्टेड होगा, इस चीज़ को यहाँ पर ध्यान रखेंगे। केवल सर्टिफाइड होना चाहिए वो आप सभी का, ये आपका हो गया। उसके बाद फायरमैन की तीन पोस्ट निकाली गई हैं, इस चीज़ को ध्यान रखना है। यहाँ पर आपके जो क्या मांगा गया है यहाँ पर टेंथ पास आपको ध्यान रखना है, यहाँ पर जो है मांगा गया है यहाँ पर जो आप सभी अच्छे से देख पा रहे होंगे। तो क्लियर आप सभी का यहाँ पर यहाँ पर जो है आपका जो मांगा गया है वो आप सभी को अच्छे से देख लेना है फ्रेंड्स। तो ये आपके जो है क्वालिफिकेशन यहाँ पर मांगी गई है, इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। और नीचे भी लेके चलूँगा मैं, तो नीचे आपका जो है देखिए यहाँ पर जो है उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो है फायर का आप सभी देख लीजिएगा, यहाँ पर जो है हो गया। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है टेंथ पास आपके पास होना चाहिए। उसके बाद यहाँ सेटिस्फाई जो है अपना जो फिजिकल फिटनेस जो होना चाहिए आपका यहाँ पर फिजिकल होगा फायरमैन में, इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स क्या होगा उनका उनका कंप्यूटर टेस्ट होगा, स्किल को क्या होता है वो आप सभी को यहाँ पर पता है। उसके बाद लाइट मोटर व्हीकल की भी छः पद यहाँ पर निकाले गए हैं, इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। इसमें क्या है आपका थ्री ईयर का एक्सपीरियंस लाइट मोटर व्हीकल जो है आपका ड्राइविंग लाइसेंस यहाँ पर आपका होना चाहिए। ये सारी डिटेल दी गई है, इनको आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। नोटिफिकेशन आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ से जाकर के पूरा नोटिफिकेशन अपनी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग पढ़ने के भरने के मतलब पढ़ने के पश्चात ही इस फॉर्म को अप्लाई करें। हैवी व्हीकल ड्राइवर की भी यहाँ पर दो पोस्ट निकाली गई हैं, ये चीज़ ध्यान रखना है फ्रेंड्स इसके लिए भी। तो यहाँ पर जो है इस तरीके से आप जो है ये सारी टोटल वैकेंसी आप सब यहाँ पर देख पा रहे होंगे। नंबर ऑफ वैकेंसी आप सभी ध्यान रखें। अब यहाँ पर बात करेंगे कि फ्रेंड्स यहाँ पर जो है लेवल क्या रखा गया है। देखिए लेवल पोस्ट की आप सभी को यहाँ पर जो है एज की बात कर लेते हैं तो एज अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग एज है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, एक से दो पोस्ट के लिए यहाँ पर 18 से 30 ईयर्स रखी गई है, तीन से चार पोस्ट जाके साइंटिस्ट इंजीनियर के 18 से 28 रखी गई है। उसके बाद यहाँ पर जो है डिप्लोमा वाले टेक्निकल असिस्टेंट की बात करेंगे तो फ्रेंड्स 18 से 35 यहाँ पर एज आपकी रखी गई है। जो जो कि आपका पे स्केल जो है लेवल सेवन का है, यहाँ पर चौवालीस हज़ार नौ सौ पर मंथ बेसिक यहाँ पर आपको मिलने वाला है। बाकी जो है आपका अलाउंस वगैरह सब कुछ मिलने वाला है। उसके बाद लाइव यहाँ पर आप सभी देख पा रहे होंगे तो असिस्टेंट यहाँ पर साइंटिफिक असिस्टेंट और लाइब्रेरी असिस्टेंट का भी यहाँ पर 18 से 35 एज रखी गई है। टेक्नीशियन बी वालों जो कि आईटीआई के कैंडिडेट हैं उनके लिए भी 18 से 35 एज रखी गई है। लेवल थ्री की पोस्ट आप सभी देख पा रहे होंगे इक्कीस हज़ार बेसिक जो है कि इक्कीस हज़ार सात सौ पर मंथ यहाँ पर रखा गया है। बाकी आप सभी यहाँ पर देख पा रहे होंगे फ्रेंड्स फायरमैन के लिए यहाँ पर पच्चीस अठारह से पच्चीस रखी गई है और कुक में आपका अठारह से पैंतीस रखी गई है। बाकी सभी का एज जो है वो सेम है। यहाँ पर आप सभी क्लियरली सैलरी भी देख पा रहे होंगे जो बेसिक है, बाकी सारे आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं जितने भी बेनिफिट्स मिलते हैं। बाकी आप सभी को ध्यान रखना है, यहाँ पर आप सभी यहाँ पर देख पा रहे होंगे फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है आपको ध्यान रखना है कि इसका जो है फॉर्म अप्लाई होने वाला है वो कल से स्टार्ट होने वाला है, दस तारीख से इसके फॉर्म आप अप्लाई कर सकते हैं। और फीस जो रखी गई है फ्रेंड्स, इसका फीस भी मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहूँगा। देखिए यहाँ पर जो फीस रखी है नॉन रिफंडेबल फीस है जो ढाई सौ रुपये, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। नॉट रिफंडेबल फीस होगी जो कि आपका किसके लिए है, वो साइंटिस्ट जो इंजीनियरिंग एससी जो है उनके लिए यहाँ पर रखी गई है, ध्यान रखना है। साढ़े सात सौ रुपये जो है ये लिखी गई है। देखिए यहाँ पर साढ़े सात सौ रुपये देने होंगे, इस चीज़ को ध्यान रखना है। अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग रखी गई है, जिनमें आपका जो है इनका पाँच सौ रुपये जो है वापस हो जाएगा, यह इस चीज़ को यहाँ पर ध्यान रखना है। जो कि ढाई सौ जो है नॉन रिफंडेबल होगा, साढ़े सात सौ कटेंगे जो कि साइंटिस्ट वाली पोस्ट के लिए है। अब यहाँ पर नॉन रिफंडेबल फीस है, आप सभी को ध्यान रखना है। यहाँ पर इसमें कौन सा आता है, इसमें टेक्नीशियन भी यानी आईटीआई के कैंडिडेट हो गए आपके। और यहाँ पर जो है ध्यान रखना है, मैं आपको देखिए टेक्निकल असिस्टेंट जो है, और यहाँ पर देखिए क्लियर मैं कर देता हूँ कि किन किन की फीस जो है साढ़े सात सौ रुपये लगेगी और ढाई सौ रुपये जो है उनका कटेगा और पाँच सौ रुपये जो है उनका रिटर्न हो जाएगा। तो वो किन किन पोस्ट के लिए, साइंटिस्ट, इंजीनियर और यहाँ पर टेक्निकल असिस्टेंट एससी और साइंटिफिक असिस्टेंट। बाकी जो है टेक्नीशियन बी हो गया, ड्राफ्टमैन बी हो गया, कुक हो गया, फायरमैन हो गया, लाइट वाटर मेकर हो गया, इनका जो है पाँच सौ रुपये फीस कटने वाला है, जो कि सौ रुपये नॉन रिफंडेबल होगा, चार सौ जो है आपका एग्जाम देने के पश्चात वापस कर दिया जाएगा। इस चीज़ को यहाँ पर ध्यान देंगे सभी कैंडिडेट, ये आप सभी को यहाँ पर ध्यान रखना है। बाकी आप सभी यहाँ पर जो है यूपीआई डेबिट कार्ड से भी आपका फॉर्म जो है भर सकते हैं। क्लियर है, आप सभी अच्छे से फॉर्म को फिलअप कीजिएगा बिना गलती के, और जिन्होंने अप्रेंटिस किया है टेंथ के बाद वो भी इस फॉर्म को डाल सकते हैं। तो क्लियर है फ्रेंड्स, ये आप सभी को यहाँ पर ध्यान रखना है। ये सिलेक्शन प्रोसेस आप सभी को बता चुका हूं मैं, आप सभी को क्या होगा देखिए पिछहत्तर मिनट में आपका यहाँ पर जो है ड्यूरेशन जो है टोटल रखा गया है, जो भी आपका होने वाला है, इसके लिए एक प्रॉपर सिलेबस का वीडियो बना दिया जाएगा, तो ये वीडियो काफ़ी लेंथी हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये सारी इन्फॉर्मेशन थी जो आप सभी को देनी थी, उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे से समझ पाए होंगे। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद, वंदे मातरम।